रुद्रपुर में पंतनगर पुलिस ने ट्रैक्टर चोरी के मामले में एक साल से फराज चल रहे 20,000 के इनामी बदमाश को दिल्ली से गिरफतार कर लिया है वह इस मामले की जानकारी देते हुए SSP मंजुनाट TC ने बताया कि बीते एक फरवरी 2023 को हरीश सिंग महेता निवासी छतरपुर ने ठाना पंतनगर को शिकायत दर्ज की थी कि उसका ट्रेक्टर 29 जनवरी की रात में चोरी हो गया वह इस मामले में थाना पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए जाच की तो आरोपी मंदीप सिंग महेश सिंग समेच चार शातिर बदमाशो द्वारा ट्रेक्टर चोरी की घटना को अंजाम दिया गया जिसके बाद पुलिस ने घटना को अंजाम देने वाले तीन आरोपियों को चोरी के ट्रेक्टर के साथ गिरफतार कर जेल भेज दिया है चौथा आरोपी अभी भी गिरफतार है रुद्रपूर से मुकेश मंदल की रिपोर्ट हमारा जनपद उदमसी नगर में इनामियों के उपर लगातार कारवाई चलते रहते हैं आज पंतनगर ठाना पुलिस को बहुत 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 बहुतरीन सफलता मिली है आप सभी को अवगत होगा पिछले साल चतरपूर में अब सब्सक्राव लेगे ते साथा लाग रुपरी ग्याव जेल गया थे पर लगातार वंटेट चल रहाता उपर बीस हजार का इनाम दराशी भी एक साल से गोशित हुआ था टीम ने बहुत महनत करके इस पेशली पंकच बिन्वाल प्रकाष विश्वकरमा और प्रदीप क अब बहुत महनत करके उसको ट्रेस आउट किया मदरास में और काफी दिन से वदरास में कैंप करके गए ते टीम और उसके पीचा करते करते जब दिल्ली में अमने पकर्दकड की कारवाई करी है हमारी टीम ने बहतरीन कारवाई है इसी प्रकार जो है आगे भी इनामियों क करवाई चलती रहेगा